हाँ दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Nibash Ray. YouTube channel Nibash Ray में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। कोकोनट के प्लांट में दोस्तों ये देखिए कोकोनट का प्लांट ये आधा मरा हुआ है और ये पूरी तरह से मर चुका है। ये काफ़ी पौधा यहाँ रहने के कारण बहुत सारा पौधा यहाँ रखा हुआ था करीब छः महीने से। तो इस पौधे के बीच में ये पौधा कब कब मर गया मेरे को, मैं मतलब उतना ध्यान दे नहीं पाया, इसलिए मेरा पौधा आ, मर गया। और ये पौधे आप लोगों का भी इस साइज़ का पौधा मरता होगा लगाने के बाद ज़मीन में। तो ये जो पौधा ये एक हाइब्रिड पौधा है, ये आधा मरा हो चुका है, क्योंकि ये हमें जब देखा कि ये पौधा मर रहा है उसमें तुरंत हम इसमें ट्रीटमेंट दे दिए थे। ट्रीटमेंट देने के बाद दोस्तों ये पूरी तरह से मरे नहीं, फिर भी फिफ्टी परसेंट बचने का चांसेस है, लेकिन ये और बिल्कुल बच नहीं पाएगा क्योंकि ये मर चुका है। देखिए इसका पूरा पत्ता सूख गया, बीज का पत्ता सूख गया है। तो किस लिए सूखा और किस कारण ये मर रहा है, आपका भी क्यों मरता है, इस विषय में आज चर्चा करने वाला हूँ। वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग बनने वाला है दोस्तों और बहुत अच्छी जानकारी है। वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो को पूरा देखना जरूरी भी है। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल को आप देख रहे हैं तो आपसे मेरा विनम्र निवेदन है, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि पेड़ पौधों से रिलेटेड कोई भी जो जानकारी, छोटे छोटे जानकारी होता है, ये हम आपको हम हमेशा देते रहेंगे। इसीलिए दोस्तों हम आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर नए हैं, पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो चलते दोस्तों हम सीधा टॉपिक पर चलेंगे। ये जो पौधा है, ये पौधा क्यों मरा, किस लिए मरा दोस्तों? ये इस पौधे के देखिए बीज का पत्ता सबसे पहले सूखा है, बाकी जो पत्ता ये बिल्कुल हरा है और ताज़ा दिख रहा है, क्योंकि उस सही समय पर हम इसमें ट्रीटमेंट दे दिए थे, इसलिए क्या है बाकी और मर नहीं पाया, नहीं तो पूरा ही खत्म हो जाता। तो जिस समय देखा कि मैं बीज का पत्ता ये सूख गया है तो ये मरने लायक हो गया, तुरंत इसमें मैं दवाई दे दिया था। दवाई डालने के बाद ये पत्ता और सूखा नहीं, बाकी पौधा जिंदा है। बाकी ये बीज का पत्ता जो मर गया तो पौधा आगे और हो नहीं पाएगा ये। तो क्या है दोस्तों, पौधे के बाहरी हिस्से में अगर कुछ होता है, बाहरी हिस्से में कुछ कीड़े मकोड़े लगते हैं या पत्ता सूख रहा है, पत्ता पीला हो रहा है, ये तो हमें नजर आ जाते हैं। लेकिन अंदर जो है जड़ के जड़ में जो मिट्टी के नीचे जो परिस्थिति हो रहा है वो तो हमें दिखाई नहीं देते, क्योंकि वो मिट्टी के नीचे होते हैं। इसीलिए ऐसा कुछ दवाई हम पौधे में डालते रहेंगे, ऐसा कुछ दवाई हम इसमें यूज़ करते रहेंगे। हर तीन महीने में, हर चार महीने में एक बार हम ये दवाई को अगर इसमें ज़मीन में डाल देंगे तो क्या है वहाँ कीड़े आएंगे ही नहीं। ये मरने का कारण है इसके नीचे से, ये पॉलीथीन के नीचे से दोस्तों सेद रहता है, पानी ड्रेन होने के लिए सेद रहता है। और जैसे आप ज़मीन में लगाएंगे तब तो पॉलीथीन में नहीं लगाएंगे, लेकिन ज़मीन में जो लगाएंगे उसका जड़ तो ज़मीन में ही होंगे। तो इस सेद से दोस्तों जो दिमाग नाम का जो कीड़े है वो अंदर चला गया, क्योंकि काफ़ी दिनों रखने के कारण और यहाँ पानी डाल रहा हूँ, नमी था, तो वो वाला जो कीड़ा है वो अंदर अंदर प्रवेश कर गया। अंदर जाने के बाद उसके जड़ जो है, जड़ को वो खाने लगा। जैसे जड़ की कैपेसिटी खराब हो गया, जड़ की कैपेसिटी कम हो गया, तो पौधे का सबसे नाजुक हिस्सा होता है बीज का पत्ता, यही नरम होता है। तो बीज का पत्ता सबसे पहले अटैक हुआ। उसके बाद जैसे मैं तुरंत इसमें दवाई डाल दिए थे, डालने के बाद दोस्तों कीड़ा तो मर गया, इसीलिए जड़ और खराब कर नहीं पाया, इसलिए ये पत्ता सूखा नहीं। लेकिन अगर वो सही समय पर अगर नहीं देते तो ये इसको भी सुखा देते हो। तो जब बीज का पत्ता सूख जाता है तो पौधा होने का चांसेस नहीं रहता है, पौधा नहीं हो पाएगा। ये देखिए ये पौधा नहीं हो पाएगा, क्योंकि ये पौधा बीज का पत्ता ओरिजिनल जो बीज जहाँ से ग्रो होगा पौधा, वहाँ का पत्ता को ये मार दिया है।
तो दोस्तों दवाई क्या है, दवाई किस प्रकार देना है, ये भी हम आप लोगों से बताऊंगा। वीडियो के आखिरी तक बने रहिए दोस्तों। इसके लिए दोस्तों आपको कोई नॉर्मल दवाई से काम नहीं चलेगा। इसके लिए कोई दिमाग मारने के लिए दोस्तों कभी कभी देखा जाता है कोई पौधा लगाते समय उसमें क्या है, जैसे कोई दूसरा दूसरा फर्टिलाइज़र के साथ साथ मिला के कुछ कुछ दे देते हैं, जैसे रिजेंट वगैरह हो गया बायर कंपनी का, वो तो कुछ दिन के लिए काम करेंगे और ज़मीन के नीचे डाल देंगे। लेकिन जब पौधा हो बड़ा हो गया, मान लीजिए दो साल हो गया, डेढ़ साल हो गया, उस समय आप तो खोद कर उसमें रीजन दे नहीं सकते, लेकिन उसमें आपको लिक्विड कुछ देना है ताकि वो पा, पानी के साथ मिला के देने से ज़मीन के नीचे तक चला जाए। इसके लिए दोस्तों आज हमने ये जो दवाई लिया हूँ, ये देखिए ये एक दवाई है, ये किलर नाम से है, ये किलर है, देखिए किलर है। इसका बहुत प्रकार का नाम हो सकता है, जैसे साइप्रोमेथिन 25% इसमें है, साइप्रोमेथिन 25% ये किलर नाम से है। इसको आपको सौ रुपया में आपको मिल जाएगा, सौ एम एल का, सौ एम एल का है ये, इसको आपको सौ रुपया में लगभग आपको मिल जाएगा। तो ये जो दवाई है इसको किस मात्रा में देना है वो आपको जानना जरूरी है दोस्तों। इसके लिए सबसे पहले आप इस प्रकार के एक बाल्टी ले लीजिए। बाल्टी में आपके पौधे के हिसाब से अगर पौधा काफ़ी बड़ा है तो उसमें आपको कम से कम पाँच लीटर पानी आप ले लीजिए। पानी लेने के बाद दोस्तों उसमें किलर जो है उसका एक ढक्कन किलर आप दे सकते हैं। इसमें करीब तीस एम एल आएगा, इसमें तीस तीस पैंतीस एम एल आएगा। तो पाँच लीटर में आप तीस एम एल दे, देने से ठीक रहेगा। ये देखिए पाँच लीटर में आपको इस प्रकार करीब पच्चीस से तीस एम एल तक आपको किलर दे देना है। दोस्तों ये बहुत जहरीला चीज़ है, बहुत खतरनाक पॉइजन है ये। तो इसके लिए दोस्तों इसको कभी भी आप इसमें हाथ लगाएंगे तो इसको हमेशा हाथ ठीक से धो डालना चाहिए, क्योंकि ये बहुत खतरनाक जहर है। तो ये देखिए पानी का कलर किस प्रकार चेंज हो गया। ये प्लेन साइप्रोमेथिन है, ट्वेंटी फाइव परसेंट साइप्रोमेथिन है, ये बहुत खतरनाक दवाई है। तो इसको क्या है, इसको आपको ज़मीन जो ज़मीन में आप पौधा लगाए हो उस ज़मीन में पौधे के चारों साइड में इस प्रकार आपको अप्लाई कर देना है। जैसे आप इसमें अप्लाई करोगे तो इसमें जो कीड़े मकोड़े इसके आजू बाजू में थे या ज़मीन के नीचे थे वो काफ़ी नीचे तक ये पानी चला जाएगा, ये दवाई वाला पानी, और वहाँ का जो कीड़े मकोड़े है पूरा भग जाएगा। इस प्रकार ट्रीटमेंट दोस्तों आपको हर तीन महीने में एक बार देना चाहिए ताकि वहाँ के कीड़े मकोड़े का अटैक कम हो जाए। ये देखिए इस, इस पौधे में मैं डाल दिया था, जैसे मर रहे थे केवल ये पत्ता जैसे सूखा था तब तो कल इसमें मैं दवाई डाल दिया था इसे करीब पंद्रह दिन पहले, तो ये पत्ता अभी तक सूखा नहीं, मतलब ये बसने का चांसेस है, फिफ्टी परसेंट चांसेस है ये बसने का। इस प्रकार का ट्रीटमेंट आपको भी देना हर तीन महीने में एक बार देना चाहिए और काफ़ी दूर तक इसको छिड़काव करना चाहिए। ये तो पॉलीथीन के अंदर है इसीलिए थोड़ी जगह में दे रहा हूँ। अगर आपके पौधे के चारों साइड में कम से कम ढाई तीन फीट एरिया करके चारों तरफ इस प्रकार का दवाई आपको डाल देना है। दोस्तों दवाई डालते समय आप, आपको ये सावधान रखना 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 चाहिए, क्योंकि जैसे कभी कभार देखा जाता है घर में बेजुबान जानवर आप पाल के रखा है तो ये, ये बेजुबान जानवरों से थोड़ा दूर रखेंगे, या तो रात के समय को इसको डाल दिया ताकि उस समय जो घर का जो पालतू पशु है जो वो सब बांधा हुआ रहता है या घर में रहता है, इसीलिए रात को अगर डालने से ठीक रहेगा।
तो दोस्तों ये जो जानकारी मैं आप लोगों को दिया हूँ, आशा करता हूँ ये जानकारी आपको काफ़ी अच्छे लगे होंगे। तो मैं मेरे वीडियो यहीं तक एंड करना चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।